नमस्कार दोस्तों, मैं doctor S P Dey, consultant homeopathic physician from Siliguri, West Bengal, Bharat से आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक टॉपिक आज लेके आया हूं। अक्सर हम लोगों में ऐसा पेशेंट्स देखा जाता है कि मिडिल एजेड मेल है, फीमेल है, सडनली chestpain डेवलप हुआ, बहुत सारे डॉक्टर्स दिखा चुके हैं, हार्ट के डॉक्टर दिखा चुके हैं, ईसीजी इको वगैरह हो चुका है, डॉक्टर्स ने बोल दिया है कि आपका हार्ट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, पेन किलर्स वगैरह ले चुके हैं, लेकिन फिर भी मेरा जो heartpain, chestpain है ये कम नहीं हो रहा है। तब पेशेंट्स डर जाते हैं, हायर कार्डियोलॉजिस्ट ओपिनियन के लिए Delhi, मुंबई, चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद ये सब सिटी में चले जाते हैं। वहाँ पे जाके कार्डियक सिटी होता है, वहाँ पे जाके एंजियोग्राम होता है, फिर भी हार्ट का कोई बीमारी नहीं आता है, लेकिन फिर भी हार्ट रीजियन में लेफ्ट साइड में पेन पेन कम क्यों नहीं हो रहा है, इतना सारा मेडिसिन दिखा, फिर जाके डायग्नोसिस होता है कि ये कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस है। तो ये कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस आज हम लोगों का टॉपिक है और बहुत ही इजी होम्योपैथिक दो तीन चार दवाई जान के रख, रखने से ही ये दवा इसको पेन को हम लोग बहुत ही इजीली सबसाइड कर सकते हैं, इसको ठीक कर सकते हैं। क्यों ये होता है, कैसे ये होता है, वीडियो को लेंदी ना करते हुए इसको शुरू करते हैं दोस्तों। तो ये जो कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस है, टेइचिस सिंड्रोम इसको बोला जाता है, ये एक inflammation of the costochondral joint होता है। क्या होता है, कॉस्टो जो टर्म मैं बार बार बोल रहा हूं, इसको रिब से कनेक्ट किया जाता है। मैं पिक्चर लगा दूंगा, आप देखते जाइएगा। तो रिब्स जो है, ये हम लोगों का जो हड्डी होता है चेस्ट का, ये जो रिब्स, इससे और ये जो बीच का जो हड्डी होता है मोटा सा, इससे जो कनेक्शन होता है वहां पे एक कार्टिलेज रहता है, इसको बोला जाता है कॉन्ड्रो। तो अक्सर क्या होता है, ये जो रिब्स जाके कार्टिलेज में ज्वाइंट होगा और कार्टिलेज जाके स्टर्नम से ज्वाइंट होगा, ये जो रिब्स जाके कार्टिलेज से ज्वाइन होगा, इस ज्वाइन में स्ट्रेन स्ट्रेस पड़ने पर, कुछ तनाव पड़ने पर यहाँ पे एक इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस। <clears throat> ये एसेप्टिक इन्फ्लामेशन होता है, मतलब यहाँ पे कोई बैक्टीरिया वायरस का कोई भी रोल नहीं होता है। तो ये इन्फ्लामेशन क्यों होता है, तो ये तनाव यहाँ पे क्यों होता है? कभी भी ऐसा हो जाए, कुछ आप भारी जिनिस उठा रहे हैं, कुछ वजनदार जिनिस उठा रहे हैं, कभी भी सडनली आपने मूव कर लिया, कभी भी सडनली आपने हाथ से कुछ ऐसा मोड़ लिया, तो ये जो प्रॉब्लम होता है, पोस्चरल हैबिट्स होते हैं, सडन होते हैं, ट्रांजिएंट होते हैं, एक दो सेकंड या तीन चार सेकंड के लिए होते हैं, हम लोग भूल जाते हैं, फिर जाके दो तीन बाद दो तीन दिन बाद ये पेन डेवलप करता है। और ये पेन दो तीन बाद क्यों डेवलप करता है, दो तीन दिन बाद, ये जो घटना मेरे साथ घटता है, जैसे <clears throat> मेरा खुद का एक रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 है, तो उसको जब मैंने स्टार्टिंग में खरीदा था, उसको खरीदने के बाद लेफ्ट हैंड से ज़्यादा हम लोग उसका हैंडल को मूव मूव कराते हैं। तो सडनली एक दिन मार्केट एरिया में मेरा उससे एक प्रॉब्लम हो गया। मैं वहाँ पे मूव कराने गया तो वहाँ पे हम लोगों का एक <clears throat> मुझको यहाँ पे एक चोट लग गया। दो तीन दिन बाद मेरा यहाँ पे लेफ्ट साइड में पेन डेवलप हुआ। तो ये अक्सर हम लोगों के साथ होता है। क्यों ऐसे दो तीन दिन बाद हम लोगों का पेन डेवलप होता है? क्योंकि जहां जब ये चोट यहाँ पे लगता है, चोट लगना ही आप बोल सकते हैं, इसको प्रेन स्प्रेन बोल सकते हैं, मोच लगना लग जाना। क्योंकि हाथ में अगर मोच लगता है तो मुझको पता चलता है, लेकिन ये इतना फाइन ट्यूनिंग में मोच लगता है कि उस टाइम में आपको पता नहीं चलेगा, आप इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। दो तीन दिन बाद आप सांस तो ले रहे हैं, और हम लोग जब सांस ले रहे हैं तो हम लोगों का जो यहाँ का जो रिब केजेस है यहाँ पे फूलता है। सांस लेने से, इंस्पिरेशन से हम लोगों का रिब केजेस फूलता है, उठता है, नीचा होता है। और ये जो ऊंचा नीचा होते होते एक टाइम में इन्फ्लामेशन बढ़ जाता है, फिर जाके दो तीन दिन बाद ये पेन होता है। और ये पेन जब होता है तब हम लोगों के बहुत ही इंटॉलरेबल पेन हो जाता है। लेफ्ट साइड में ही ज़्यादा होता है, क्योंकि लेफ्ट हैंड से ही हम लोग इस तरह के एक्टिविटीज़ ज़्यादा करते हैं। कभी फॉल्टी सो जाना, बैठ जाना, सोफे पे बैठ बैठ के सो जाना, बिस्तर में विंटर में ज़्यादा होता है ऐसे सिकुड़ के सो जाना, इससे भी ये स्प्रेन हो सकता है। फिर दो तीन दिन बाद बाद पेन डेवलप कर सकता है। और जो पेन जो होता है एकदम heartpain जैसा होता है। डिफरेंस कैसे कर सकेंगे कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस का pain, heart pain? Heart pain अगर हो तो आपका जो चेस्ट है इसमें हेवीनेस रहेगा। heartpain अगर हो तो एफोर्ट डिस्पनिया या effort pain हो सकता है, मतलब आप थोड़ा सा चलना या एक्सरसाइज करेंगे तो heartpain आपका बढ़ सकता है। अगर आप डीप इंस्पिरेशन ले रहे ऐसा करके छाती को एक्सपेंशन कर रहे हैं और उसके साथ ये दर्द बढ़ रहा है, then it is definitely costochondritis. ये एक हॉलमार्क ऑफ साइन है। अगर आप डीप इंस्पिरेशन करेंगे, छाती को एक्सपेंड करेंगे तो ये जो जॉइंट है ये एक्सपेंड होगा, तब जाके ये पेन होगा। और देखिएगा अगर पेट में गैस बन जाए, पेट में डिस्टेंशन हो जाए, पेट फूला हुआ भारी हुआ रह जाए, तो आपका इसमें पेन बढ़ जाएगा। ये जो पेन है यहाँ पे बढ़ जाएगा, भले ही वो हार्ट का पेन भी बढ़ जाता है, लेकिन कार्डियक पेन, heartpain अपने से होगा, अपने से कम हो जाएगा। फिर पोस्चुरल, मतलब आप सोए बैठे रहेंगे तो उसमें चेंजेस होगा, ये कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस में होता है, ये कार्डियक पेन में नहीं होता है। कार्डियक पेन अगर chestpain एक बार उठा, अनटिल एंड अनलेस ट्रीटेड, मतलब कोई भी मेडिसिन दिया जाए, कोई भी पैथी का, या कोई उस पर इंटरवेंशन किया जाए, तब तक वो ठीक नहीं होता है। और अगर जो अनस्टेबल एंजाइना है वो ठीक भी हो जाए तो एफर्ट में वो जरूर बढ़ेगा। मतलब आप कुछ भी हेवी काम करने जाएंगे, एक्सरसाइज वगैरह, long walking, long running, including कोई भी मेंटल स्ट्रेस, तो आपका कार्डियक पेन बढ़ जाएगा। और कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस एक मसल पेन है जो आपका आप खुद से अगर उस मसल्स को ज़्यादा यूज़ करते हैं तब पेन होगा, इससे डरने का कोई बात नहीं है। कुछ Homeopathy दवाई का नाम अभी मैं बताने जाऊंगा, खूब बहुत ही मिनिमम Homeopathy दवाई। जब भी आपको लगे कि आपका कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस पॉजिटिव है तब स्टार्टिंग में ही आप Arnica वन एम का चार डोज ले लीजिए। एक चम्मच पानी में दो बूंद डाल के आप दिन सुबह खाली पेट में चार दिन लीजिए, तो आपका जो प्रॉब्लम है वो बहुत हद तक पहले ही अरेस्ट हो जाएगा। Arnica वन एम एक चम्मच पानी में दो बूंद डाल के लीजिए, चार दिन कॉन्टिन्यूअस लेते रहिए सुबह खाली पेट में। उसके बाद इंपॉर्टेंट मेडिसिन है Ranunculus bulbosus and Ruta G. Arnica चार दिन लेने के एक दो दिन बाद से ही आप स्टार्ट कीजिए। दिन में चार बार आप ये दो मेडिसिन लीजिए, रानांकुलस बाल्बोसस और Ruta G थर्टी पोटेंसी में लीजिए। एक दो मिनट आगे पीछे करके लीजिए, जब भी लीजिए दोनों मेडिसिन ही लीजिए, एक ही साथ में लीजिए, एक दो मिनट आगे पीछे करके लीजिए। बेटर ग्लोब्यूल्स में मेडिकेटेड करके लीजिए। अगर थर्टी या ट्वेंटी नंबर ग्लोब्यूल्स में मेडिकेटेड करके लेते हैं तो पाँच पाँच गोली दोनों का एक दो मिनट आगे पीछे करके लीजिए। अगर डायरेक्ट लिक्विड मेडिसिन परचेस करके लेते हैं तो दो बूंद एक चम्मच पानी में रानांकुलस या रूटा का फर्स्ट ले लीजिए, दूसरा मेडिसिन आप एक दो मिनट बाद फिर दो बूंद एक चम्मच पानी में लीजिए। रानांकुलस और Ruta, Arnica followed by Ranunculus Ruta से ही 95, मोर देन 95 98% केसेस मैंने देखा है विद इन वन वीक से लेके पंद्रह दिनों में पूरा पूरी कंप्लीटली क्योर हो जाता है। अगर आपका जो प्रॉब्लम है वो खांसी से ज़्यादा बढ़ रहा है, थोड़ा सा मूवमेंट से ज़्यादा बढ़ रहा है, थोड़ा सा सांस डीप लेने से ज़्यादा बढ़ रहा है, तो आपका मेडिसिन हो सकता है Bryonia. तो इस केसेस में, इन केसेस में आ, आप रानांकुला के साथ Bryonia को ऑल्टरनेट कीजिए। रानांकुलस हर केसेस में स्पेसिफिक है, अब Arnica फॉलोड बाय रानांकुलस होना ही चाहिए। अभी आपका अगर कोई भी सिम्टम्स नजर नहीं आ रहा है तो Ruta is the specific for ribs injury, Ruta आप दीजिए। अगर इतना सीवियर सिम्टम है जो थोड़ा सा जल्दी खांसने पर, थोड़ा सा सांस लेने पर आपका पेन बढ़ रहा है, तो आपका मेडिसिन है Bryonia. रानांकुलस के साथ सेम पावर में आप Bryonia थर्टी रिपीट कर सकते हैं तीन में चार बार। और अगर आपका जो प्रॉब्लम है वो सुबह नींद से जागते हुए ज़्यादा बढ़ता है, सारा दिन मोटा मोटी रहता है, उतना ज़्यादा बढ़ता नहीं है, खांसने से <coughs> कभी होता है कभी नहीं होता है, प्रोमिनेंट है ये सिम्टम के सुबह नींद से जागने के बाद या बिस्तर से जब आप सो के उठते हैं तब आपका ये कॉस्टोकॉन्ड्राइटिस का जो chestpain है ये ज़्यादा पेन करता है, तब ऐसे केसेस पे आप Rhustox थर्टी रानांकुला के साथ लीजिए, लगातार सात या दस दिन पंद्रह दिन लेते रहिए तो आपका treatment कंप्लीट हो जाएगा। जो मैंने पहले बताया Arnica कैसे लेना है, फिर मैंने बताया रानांकुलस के साथ रूटा, और Ranunculus के साथ Bryonia और Ranunculus के साथ आप Rhustox लीजिए। इसका नॉन मेडिसिनल जो management है उसमें हम लोग अक्सर hot compress with hot water bag करने को बोलते हैं। Homeopathy का बहुत सारा स्प्रे आजकल मार्केट में अवेलेबल है, जैसे एस बी एल का Arnica एक्ट स्प्रे है, ऑर्थोमूव स्प्रे है, विलमार स्वाब इंडिया का ऑलमूव स्प्रे है। ये सब स्प्रे आप यहाँ पे थोड़ा सा कर दीजिए। करने के बाद आप उसको हॉट वाटर जो बैग है उससे प्रेस कीजिए। डरिए मत, अगर आपको ज़्यादा पैनिक लगे मैक्सिमम एक ईसीजी कर सकते हैं। अगर chestpain में इसकी वहाँ पॉजिटिव होगा, उसके कारण से chestpain होगा, तो ईसीजी ईसीजी मोरलेस पॉजिटिव आपको आएगा ही आएगा। तो अगर ईसीजी नेगेटिव है तो आपका ये कॉस्टो कॉस्टोकॉन सॉरी Costochondritis है, तो इसको आप जरूर Homeopathy का हेल्प से ठीक कर सकते हैं। टेंशन का कोई बात नहीं है। बहुत सारे केसेस हम लोगों के पास आते हैं और विंटर सीजन में ही ये ज़्यादा होता है। तो वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों, या वीडियो को शेयर करना और लाइक करना भी मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।